हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए सारे वो लेक्चर्स जो थ्री डी SolidWorks में क्रिएट किए जाते हैं। तो आज से हमारा फर्स्ट लेक्चर हमने स्टार्ट किया है, तो वीडियो को अभी से सेव कर लीजिए, नहीं तो स्क्रॉल करने के बाद ढूंढते रह जाओगे। तो देखिए आज हम यहाँ पे एक स्केच हमने क्रिएट किया है और feature में जाएंगे। feature में जाने के बाद आज सबसे पहले हम एक्सट्रूड बॉस के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे एक्सट्रूड बॉस पे क्लिक करना है हमें, इसके, इसको एक्टिवेट करना है। एक्टिवेट करने के बाद देखिए हमने एक ये हेक्सागोनल स्केच क्रिएट किया था। तो यहाँ पे देखिए डायरेक्शन वन ब्लाइंड कंडीशन, यहाँ पे डायरेक्टली वन साइड में आप इसकी हाइट थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी जितनी भी आप इंक्रीज करना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग आप साइज प्लस माइनस कर सकते हैं, इसको इसकी साइज अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिए एक दूसरा है मिड प्लेन। तो मिड प्लेन क्या होगा, यहाँ सेंटर में से ये इसकी साइज बढ़ेगी, जितनी आपको रखनी है वो सेंटर से दोनों साइड में प्लस माइनस होगा। और फिर यहाँ पे ब्लाइंड कंडीशन करने के बाद रिवर्स में करेंगे तो पीछे की साइड में बढ़ेगा और ये आगे की साइड में। इस तरह से आप इसको क्रिएट कर सकते हैं। फिर सेकंड है, फिर से इसको स्केच को क्रिएट करते हैं और feature में एक्सट्रूड बॉस अप्लाई करते हैं। अब देखिए अब दूसरा हमने स्केच एक्सट्रूड किया है तो इसको, इसको रिवर्स की साइड, पीछे की साइड में हमें एक्सट्रूड करना है। बट यहाँ पे देखिए स्केच प्लान, अभी स्केच प्लान हो रहा है, स्केच प्लान यहाँ पे अप्लाई किया हुआ है, तो इसी स्केच में ये एक्सट्रूड होने वाला है। बट हम इसे ऑफसेट करते हैं। जैसे ऑफसेट हम यहाँ पे साइड देंगे, ये भी रिवर्स साइड में, ये देखिए इस तरह से इसी स्केच को हमने ऑफसेट यहाँ पे सेट किया है ट्वेंटी एम एम और ओके कर देना है। तो देखिए ऐसे टू हेक्सागोनल हमारे पास क्रिएट हो गए हैं। अब थर्ड वाला फिर से एक्सट्रूड, यहाँ पे देखिए दो लाइन हमने क्रिएट की है इस फेस पर एक्सट्रूड। अब एक्सट्रूड में देखिए यहाँ पे थिन feature में ये ऑटोमेटिक इसकी थिकनेस बढ़ गई है, हमने लाइन ही क्रिएट की थी। अब इसमें देखिए यहाँ पे थ्रू ऑल, थ्रू ऑल करेंगे तो ये पूरा इसको क्रॉस करके बाहर निकल जाएगा। तो हमें यहाँ पे अप टू नेक्स्ट करना है। अप टू नेक्स्ट करेंगे तो ये इसके जस्ट आगे वाली फेस को, फेस पर मर्ज हो जाएगा। फिर दूसरा है यहाँ पे up to vertex. Up to vertex में हमें इस वाले लाइन को सिलेक्ट करना है, या फिर इसे हम क्लियर कर देते हैं अभी, या फिर यहाँ पे इस पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे तो भी देखिए इस तरह से इसके साथ मर्ज हो जाएगा। फिर अगला है up to surface. Up to surface में देखिए हमें इस यहाँ से इसको एक्सट्रूड करना है इस फेस तक। अप टू सरफेस में इसे सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ तक मर्ज हो जाएगा।
फिर नेक्स्ट है ऑफ ऑफसेट फ्रॉम सरफेस। अब हमें, हमारे पास कोई साइज है, अब हमारे पास कोई साइज है, यहाँ से इसको 20 एम एम ऑफसेट रखना है। इस फेस को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे इसकी आपकी जो साइज है ऑफसेट में वो यहाँ पे अप्लाई करनी है। अगर रिवर्स करेंगे तो ये इस फेस से आगे निकलेगा, 20 एम एम बाहर निकल, निकल जाएगा बस। बट हमें रिवर्स नहीं करना है, यहाँ से इस फेस से इसको ऑफसेट रखना है। फिर यहाँ पे up to body, up to body में भी हम इस बॉडी को सिलेक्ट करेंगे क्योंकि हमारे पास दो बॉडी है, ये अभी एक दूसरे के साथ मर्ज नहीं हुए, सिंगल बॉडी नहीं है, इसलिए इस, इसको भी बॉडी में ही आप यूज करेंगे। तो इसको भी सिलेक्ट करेंगे तो ये यहाँ तक मर्ज हो जाएगा। फिर थर्ड वाला है ओके, मिड प्लेन हमने पहले देख लिया और सिंपली ओके कर देते हैं। अब इस तरह के स्केच को हम कैसे एक्सट्रूड करेंगे, तो feature में जाना है, एक्सट्रूड बॉस फिर से अप्लाई करेंगे। अब देखिए इसको ब्लाइंड कंडीशन हमें यहाँ इसको इसके साथ मर्ज करना है, तो इस तरह से देखिए, इस तरह से भी आप कर सकते हैं, लेकिन ये गलत तरीका है। तो इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, ये, ये वाला ऑप्शन हमें सिलेक्ट करना है, अप टू नेक्स्ट। देखिए अप टू नेक्स्ट करेंगे तो ये देखिए इसके शेप में ही इसके साथ मर्ज हो जाएगा और ओके कर देंगे। देखिए इस तरह, इस तरीके से ये अप टू नेक्स्ट, जो नेक्स्ट वाला हमारी बॉडी है उसके साथ ये मर्ज हो जाएगा।